हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम अचीवमेंट पर मैं करुणा आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मुग़ल कला पर बेस्ड वन वर्डेड क्वेश्चंस या फिर वन लाइनर क्वेश्चंस। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है उन सभी students के लिए जो अभी जल्दी में ही CBSE class twelfth की बोर्ड परीक्षा टर्म फर्स्ट देने वाले हैं। इस बार एग्ज़ाम पैटर्न एमसीक्यू बेस्ड है, तो जल्दी ही मैं आपको आ, mugalart पर एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रोवाइड करूंगी। आप मेरे साथ मेरे चैनल पर बने रहें। पहला प्रश्न है, किन दो ईरानी चित्रकारों ने मुगल कला का सूत्रपात किया? दोस्तों, जब मुगल कला का आरंभ हुआ था तो हुमायूं अपने साथ दो आर्टिस्ट को फरात से लेकर आए थे, ठीक है, या कह दो कि ईरान से लेकर आए थे। तो उन दो ईरानी चित्रकारों के नाम हैं मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समद सिराजी। दूसरा प्रश्न है बच्चों, हिंदू भारत में मुगल कला का प्रवेश कब हुआ? मुगलों का प्रवेश कब हुआ, सॉरी, तो मुगलों का प्रवेश हुआ 1526 में, जब बाबर ने पानीपत का युद्ध जीता और दिल्ली का शासक बना। प्रश्न नंबर तीन, मुगल कला पर किस शैली का प्रभाव पड़ा? तो देखो दोस्तों, मुगल कला पे जो थे दो ईरानी आर्टिस्ट आए थे, तो सबसे पहले तो ईरानी कला का प्रभाव पड़ा और मुगल कला जो शुरू हुई वो इंडिया में शुरू हुई, यानी भारत में शुरू हुई। और कब शुरू हुई? जब राजस्थानी शैली अपने आप में अस्तित्व में थी। तो ईरानी और राजस्थानी कला का प्रभाव मुगल कला पर पड़ा। इसको हम अगर राजस्थानी शैली ऑप्शन में नहीं होता है और ईरानी प्लस भारतीय शैली होता है तो वो आंसर भी करेक्ट होगा, क्योंकि राजस्थानी शैली को भारतीय शैली के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, पूर्व का राफेल किसे कहते हैं? तो बिहजाद एक आर्टिस्ट हैं जो ये भी ईरान के थे, लेकिन बाद में यानी मीर सैयद अली और अबुल समद सिराजी के काफ़ी समय के बाद इंडिया आए थे, जिनको पूर्व का राफेल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर की आत्मकथा का क्या नाम था? बहुत ही सिंपल, बाबरनामा। इसको हम बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी के नाम से जानते हैं। और बच्चों, इस ग्रंथ की जो भाषा थी वो तुर्की थी और बाबर ने इसे खुद लिखा था, यानी कि इसके लेखक बाबर ही थे जो इन्होंने तुर्की भाषा में लिखी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा मुगल शासक था जो अपने लश्कर में भी चित्रकारों को रखता था? बहुत बढ़िया, इसका आंसर है हुमायूं। हुमायूं के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि हुमायूं का बहुत लंबा समय, हुमायूं अकबर के पिता थे दोस्तों, और हुमायूं का बहुत लंबा समय युद्ध में बीता, उन्हें शासन करने का बहुत कम अवसर प्राप्त हुआ। तो आ, क्योंकि और वो चित्रकला प्रेमी भी थे, इस कारण से वो अपने लश्कर में यानी कि युद्ध सेना में ही चित्रकारों को रखते थे, जिससे कि वो उस समय युद्ध के दृश्यों को अपने चित्रकारों से बनवा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं किन दो ईरानी चित्रकारों को, देखो बच्चों ये पहला ही क्वेश्चन है जो यहाँ पे हुमायूं के नाम से आया था। मैंने शुरू में ही बताया था कि हुमायूं इनको अपने साथ लेकर के आए थे, मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समद सिराजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर कितने वर्ष की आयु में भारत का शासक बना? तो ये तो लगभग आप सभी को पता होगा, तेरह वर्ष की उम्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर कालीन चार चित्रकारों के नाम बताइए। तो अकबर के समय पे चार चित्रकार थे जिनको हम मुगल आ, आ, कला का स्तंभ कलाकारों के नाम से भी जानते हैं, यानी कि four pillar of Mughal art. तो वो हैं मीर सैयद अली, अबू समद सिराजी, दसवंत और बसावन। यहाँ पे जो जसवंत लिखा हुआ है बेटा, वो गलती से प्रिंट हुआ है, वो जसवंत नहीं है, दसवंत है। और दसवंत वो आर्टिस्ट थे जिन्होंने लंबे समय मुगल कला में चित्रांकन किया और उसके बाद इन्होंने आत्महत्या कर ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईने अकबरी का लेखक कौन था? सिंपल, याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, अबुल फजल। सिर्फ दो लोग थे, अबुल फजल और अबुल हसन, इन दोनों में अंतर है बच्चों। अबुल फजल है जो लेखक थे, जो फारसी में अधिकतर लिखते थे, और अबुल हसन है जहांगीर कालीन चित्रकार जो बहुत सुंदर चित्रांकन करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी किसे कहते हैं? सभी होता है बेटा पोर्ट्रेट। अगर आपको पोर्ट्रेट समझ नहीं आता तो सभी होता है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। आप जाते हो और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो खिंचाते हो, उसको सभी कहते हैं, यानी कि किसी भी व्यक्ति का सामने से बनाया गया स्केच या पोर्ट्रेट जो उसके मुख को यानी कि उसके चेहरे को और उसकी कंधों को दिखाता है, उसको सभी कहते हैं।
जिसको हम व्यक्ति चित्र भी बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के काल में किस कागज़ का प्रयोग किया जाता था? अकबर के काल में सियालकोट या मुगलिया कागज़ का प्रयोग किया जाता था। ये कागज़ का प्रकार है बच्चों जिस पर अकबर चित्रांकन करवाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबुल हसन किसके काल में चित्रकार था? तो अबुल हसन जहांगीर के, मैंने ये क्वेश्चन अभी थोड़ा देर पहले ही आपको बताया जब हम अबुल फजल के बारे में बात कर रहे थे। जहांगीर कालीन चित्रकार हैं अबुल हसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु पक्षियों के चित्र बनाने के लिए कौन सिद्धहस्त था? तो मंसूर। मंसूर एक ऐसे चित्रकार थे जो पशु और पक्षियों के चित्र बहुत अच्छे बनाते थे और ये भी जहांगीर कालीन चित्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर की चित्रशाला का प्रधान चित्रकार कौन था? तो ये हैं आका रिजा। जहांगीर कालीन तीन चित्रकारों के नाम अब तक आ चुके हैं, आका रिजा, मंसूर और अबुल हसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? तो जहांगीर के पीरियड को, जो अकबर के पुत्र थे उसके पीरियड को मुगल कला का स्वर्ण युग या चरम पीरियड कहा जाता है। परदाज किसे कहते हैं? छाया व प्रकाश दिखाने की जो तकनीक थी, जो कि मोस्टली चेहरे पर छाया प्रकाश दिखाने के लिए प्रयोग में लाई जाती थी, उसको परदाज कहते हैं। ये बारीक बारीक रेखाओं से परदाज दिखाया जाता था। जहांगीर कालीन प्रमुख चित्रकार कौन थे? तो तीन अभी तो हमारे पास आए थे, अबुल हसन आ गए, मंसूर आ गए, आका रिजा आ गए, और दो और बेटा यहाँ पे दिए हुए हैं, वो हैं बिशन दास और गोवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजव टर्की कोकका, इसको हम टर्की बाज के नाम से भी जानते हैं या बहरी बाज। इस चित्र जहाँ पर ये बाज बना हुआ है तो उसके गले पर कुछ ऐसे लटका हुआ है और उसमें लिखा हुआ है बहरी बाज। तो बाजव टर्की कोका या बहरी बाज या टर्की बाज, इसके चित्रकार हैं मंसूर, क्योंकि पक्षी चित्र तो मंसूर बनाते थे। नेक्स्ट है, शेख फूल सूफी संत का चित्रकार कौन है? तो इसका आंसर है बिशन दास। बिशन दास बहुत अच्छे सभी चित्र या व्यक्ति चित्र जहांगीर के समय पे बनाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर और रैदास का चित्रकार कौन है? ये एक चित्र है बच्चों, कबीर और रैदास, इस चित्र के चित्रकार हैं उस्ताद फ़कीरुल्लाह खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा मुगल शासक था जो वास्तुकला में रुचि रखता था? तो वो थे शाहजहां, क्योंकि शाहजहां ने अपने समय में बहुत सारी इमारतें बनवाई हैं, जिसमें दिल्ली का लाल किला, जामा मस्जिद और आगरा की मोती मस्जिद, भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाह कलम किसे कहते हैं? तो शाहजहाँ के समय में छाया प्रकाश दिखाने की जो सॉरी दोस्तों, शाहजहाँ काल में जो काले रंग से चित्र बनाए जाते थे उसको शाह कलम बोलते हैं, यानी कि काली स्याही से बनाए गए चित्रों को शाह कलम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल काल में यूरोपियन तत्वों का प्रभाव अधिक दिखाई देता है? तो शाहजहाँ काल में अधिक दिखाई देता है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारी इस वीडियो का, किस मुगल शासक के काल में मुगल कला का पतन हुआ और क्यों? तो औरंगजेब के काल में हुआ, क्योंकि वो कट्टर मुस्लिम शासक थे और चित्र बनाने को धर्म के विरुद्ध समझते थे। इस कारण से उन्होंने चित्रकारों को दंड दिया, मृत्युदंड दिया, अपने राज्य से भगा दिया और चित्रकला को धर्म विरुद्ध घोषित कर दिया, जिसके कारण से मुगल कला का अंत हो गया। दोस्तों, मुगल कला पे कुछ एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन मैं जल्दी ही लेकर आऊँगी और अपलोड करूँगी। मेरी कोशिश रहेगी कि तुम लोगों के board exam से पहले पहले मैं तुम्हारा फर्स्ट टर्म का सिलेबस कंप्लीट करा दूं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर अपलोड कर दूं। दोस्तों, तुम्हें मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो पूरी देखना, अपने नोट्स बनाते रहना और मुझसे किसी दूसरे टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में मैसेज छोड़ देना। ओके दोस्तों, thank you.